पार्टी के राष्ट्री अध्यक्स सिरी दिग्विजय जिंग चोटाला जी ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग करकर सभी जिला अध्यक्सों से हाल चाल जाना और जो जो जिस जिले में करोना को लेकर और आने वाले नए सेशन छात्राओं को किस परकार से साहिता दे सकार उसको लेकर समयों का हाल चाल जाना और किसी को आ रही दिखतों के बारे में पुछा तो जिस परकार उनों ने मेरे से भी जिला फ्रतेवाद का सारा कुसल से हम पुछा और प्रतेक चात्रों को किसी को आ रही प्रिशानी उसके बारे में विजिकर किया जो विचारे आज के दिन लोन लेकर पढ़ाई कर रहे हैं उसके उपर भी सरकार राष्ट्री अदेखजी ने कहा है कि उनका भी माफ किया जाए क्योंकि आज के दिन लोगडाउन के अंदर ना तो कोई भी छतर या कोई भी किसी के पास अपना परिवार के पास वेहसाय का सादन है इसलिए सरकार से राष्ट्री अदेखजी ने हमारे को काई कि मुख्या मंतरी और मुख्या मंतरी जी से बात करकर इनका माफ कराने का काम करेंगी इसको लेकर राश्ट्री अतेखजी को यह दिगरित किया गया है वो मुंख्यमत्रिशी से बात करकर इस मामले को जल से जल चातरों के उपर आ रहे हैं लोन के और अन्य समझेशों को दूर कराने का काम करेंगे तो जो जिला फतेवाद में दिक्कत आ रही हैं उनके लिए आपने क्या सोच रहे हैं उनको लेकर हमने बताया राश्ट्री अतेखजी को कि हमारे जिले के अंदर भी छातरों को बहुत प्रोब्लम मारी है जैसे कि कोई लोन लेकर पढ़ाई कर रहा है वो सब का हम डाटा राश्ट्री अतेखजी को जल्दी बेज़ देंगे और उन पर जल से जल उनके उपर जो भी उनका लोन मापिका या जो भी सरकार नीजने लेगी वो राश्ट्री अतेखजी सब के सामने रखने का काम हम उनों लोगों से भी पूछा है कि आपके साथ या कोई आपका भाई बंदु बहन भाई अनेता चातर कोई भी इस परकार से लोन या किसी से कर्ज लेकर पढ़ाई कर रहा है वह हमें जानकर दे हम इसकी जानकर को परदेश के बुख्या मदरी तक बुचाएंगे और इस कर् सात्राओं को किसी परकार की तिके दनाए क्योंकि वह हमारे देश का वुच्वल बोई से है